दोस्तों, आज का वीडियो शुरू हो उससे पहले मैं आज आपको Unacademy के बारे में बताना चाहूँगा। Unacademy लाए हैं आपके लिए Free Plan, जिसमें आपको एमपी के टॉप एजुकेटर से पढ़ने का सुनहरा मौका मिलने वाला है। आपको इसमें 500 से ज़्यादा लाइव क्लासें मिलेंगी, डाउट्स क्लियरेंस सेशन होगा, साथ ही साथ बीस हज़ार plus practice question live quiz आपको इसमें मिलने वाले हैं और भी बहुत कुछ आपको मिलने वाला है। तो इस Free Plan को यदि आप एक्सेस करना चाहते हैं तो अभी डाउनलोड करें प्ले स्टोर से Unacademy app, MPPSC Vyapam चुनें और रेफरल कोड जैसे ही आप SUMITJAIN लिखेंगे तो आपको यह प्लान ओपन हो जाएगा और आप अपनी पढ़ाई बिल्कुल फ्री कर सकते हैं। दोस्तों, एक बहुत अच्छी गुड न्यूज़ है, आप यदि Prelims की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाए हैं 5 डेज़ का मेगा फेस्टिवल, जो 23 जनवरी से 27 जनवरी तक इसमें ओपन रहेगा। इस फेस्टिवल के अंतर्गत इसमें आपका पूरा सिलेबस MPPSC का इसमें कवर होने वाला है। Prelims का और भी एमपी के जो एग्जाम हैं वह इसमें कवर होगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको बता दें कि ये बहुत ही अच्छा मतलब प्रिपरेशन के लिए आपके लिए होने वाला है, तो आप इसको बिल्कुल भी मिस ना करें। तुरंत इसको इनरोल करने के लिए आप Unacademy ऐप डाउनलोड कर लें। क्या आप अपनी तैयारी के लिए एमसीक्यू क्वेश्चन ढूंढ रहे हैं, आप अच्छी तैयारी करना चाहते हैं तो आपको बता दें कि Unacademy आपके लिए लिया लेकर के आया है MPPSC Prelims के लिए फुल लेंथ टेस्ट, जिसमें आपको मिलेगा 4 लाइव मॉक टेस्ट और बीस हज़ार प्लस जिसमें कि क्वेश्चन होंगे। दोस्तों, ऐसा है एमसीक्यू टेस्ट होगा और इसमें टॉप 3 रैंकर के लिए 1 मंथ का सब्सक्रिप्शन भी आपको फ्री मिलने वाला है। तो दोस्तों इसको भी आप एनरोल कर सकते हैं, आज ही अपने जीत की तैयारी करें Unacademy के साथ। दोस्त-, दोस्तों मैं अमित शास्त्री निरंतर आप सभी से MP gk के महत्वपूर्ण वन लाइनर प्रश्नोत्तर पर चर्चा कर रहा हूं, जो कि आपकी परीक्षा के लिए उपयोगी हैं। और ऐसे प्रश्न लाया हूं छांट करके जो बार-बार व्यापम रिपीट कर देता है, मध्य प्रदेश या अन्य एग्जामों मध्य प्रदेश संबंधित पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इन प्रश्नों को रट लीजिएगा, एक एक प्रश्न हमें क्रम से पढ़ना है। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और पिछले वीडियो देखने के लिए चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा। तो कल तक हम, कल जहाँ तक हमने चर्चा की कर ली थी उसके आगे के फैक्टों पर आप चर्चा करते हैं। देखें, प्राचीन काल में नर्मदा नदी को किस नाम से जाना जाता था? जल्दी से बता दीजिए, प्राचीन काल में नर्मदा नदी को किस नाम से जाना जाता था? तो आपको बता दें कि नर्मदा नदी को रेवा नदी के नाम से जाना जाता था। अपन नहीं कहते रेवा नदी के तट पर पुराने उसमें आता है, तो नर्मदा को किस नाम से जाना जाता था? रेवा नदी के नाम से जाना जाता था। ठीक है, प्राचीन काल में चंबल नदी को किस नाम से जाना जाता था? चंबल, चा से चंबल, चा से चर्मावती। ठीक है, तो चंबल को जाना जाता था चरबा, चर्मावती और रेवा नदी किसको कहते थे? नर्मदा, जो वर्तमान में जिसको आप कहते हैं। ठीक है, जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का सर्वाधिक लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? सबसे ज़्यादा लिंगानुपात वाला जिला कौन सा है? मध्य प्रदेश जनगणना 2011 के अनुसार बताना है। 2021 की तो अभी हुई नहीं है, अभी जो तुरंत वीडियो बन रहा है उस समय। तो आपको बताएँ 2011 के अनुसार जो थी वह <clears throat> बालाघाट जिले में सर्वाधिक लिंगानुपात था, मतलब एक हज़ार इक्कीस, ठीक है, एक हज़ार लड़कों पर एक हज़ार इक्कीस लड़कियाँ, ऐसा आप लगा लें, सबसे ज़्यादा लिंगानुपात यहीं पर है। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का न्यूनतम लिंगानुपात कहाँ पर है? तो भिंड में है, एक हज़ार में आठ सौ सैंतीस भिंड में। सबसे कम कहाँ पर है लिंगानुपात? भिंड में। सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? बालाघाट में। दोनों बिल्कुल याद कर लीजिएगा, रट लीजिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार है। माता टीला बांध कई बार पूछा गया है, परियोजना किन प्रदेशों की संयुक्त परियोजना है? ठीक है, तो आपको बता दें मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है। कौन सा? माता टीला बांध। मध्य प्रदेश के उज्जैन में स्थित जंतर मंतर का निर्माण किसने करवाया था? याद रखिएगा उज्जैन में भी जंतर, कोई कोई पूछ ले कि मध्य प्रदेश में जंतर मंतर कहाँ कहाँ है, तो उज्जैन में है, याद रखना है। और इसका जो निर्माण करवाया था वह राजा सवाई जय सिंह महाराज जी ने करवाया था। ठीक है, जय सिंह जी ने। बाघ की गुफाएं मध्य प्रदेश के किस जिले में स्थित हैं? कई बार पूछा गया है, बिल्कुल सबको रटा होना चाहिए, धार जिले में है। कौन सी गुफाएं? जिनको कहते हैं बाघ की गुफाएं, धार में हैं। मध्य प्रदेश की सबसे कम सीमा किस प्रदेश से लगती है? तो मध्य प्रदेश की जो सबसे कम सीमा लगती है वह लगती है गुजरात से। किस प्रदेश से लगती है? गुजरात से लगती है। याद रखिएगा मध्य प्रदेश का लकी नंबर है पाँच, अधिकतर चीज़ों में पाँच आता है। जैसे पूछ लिया जाए मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों से लगती है, तो पाँच राज्यों से लगती है। ठीक है, ऐसे हम बीच बीच में बताते जाएंगे हमने लकी नंबर पाँच क्यों बोला है। अभी देखना कई प्रश्न ऐसे आएंगे जिसमें हम बताएंगे। हमें तो पाँच सौ प्रश्न पढ़ने हैं, अब आप कितनी तैयारी अच्छे से कर पा रहे हैं, आप कितना जुड़ पा रहे हैं, वो आपके ऊपर है। मध्य प्रदेश वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित किया गया था? तो 1974 में। ठीक है, विदिशा किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो आपको बता दें बा से विदिशा, वा से बेतवा। ठीक है, तो विदिशा किस नदी के किनारे पर है? तो विदिशा बेतवा नदी के किनारे पर स्थित है। <clears throat> माखनलाल चतुर्वेदी संबंधित एक प्रश्न जरूर पूछा जाता है, क्योंकि मध्य प्रदेश के थे और बहुत प्रभावी साहित्यकार थे। तो माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले में हुआ? तो आपको बता दें मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में हुआ था माखनलाल चतुर्वेदी जी का जन्म।
हेलियोडोरस का गरुड़ स्तंभ मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें हेलियोडोरस का जो गरुड़ गरुड़ स्तंभ है मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में स्थित है। कहाँ पर है? विदिशा जिले में। मालवा की गंगा किसे कहा जाता है? मालवा की गंगा आपको बता दें क्षिप्रा नदी को कहा जाता है। ठीक है, क्षिप्रा नदी के किनारे कौन सा नगर है? एक प्रसिद्ध नगर का आप नाम कमेंट में जरूर लिखना, आपका भी नॉलेज देखते जाएंगे। ठीक है, इसको मालवा की गंगा कहा जाता है। आगे आ गया आईएसओ 9001 से 2008 अवार्ड पाने वाले भारत का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? ठीक है, तो आपको बता दें है मध्य प्रदेश में स्थित वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है, इसको यह अवार्ड मिला था। मध्य प्रदेश का पहला शिल्पग्राम किस जिले को घोषित किया गया? शिल्पग्राम कहा जाता है छतरपुर को। मध्य प्रदेश का शिल्पग्राम पहला किसे घोषित किया गया? छतरपुर। सतपुड़ा की रानी के नाम से किसे जाना जाता है? तो आपको बता दें सतपुड़ा की जो रानी कहा जाता है वह पचमढ़ी को कहा जाता है, मध्य प्रदेश का हिल स्टेशन है। ठीक है, तो सतपुड़ा की इसको रानी कहा जाता है। सतपुड़ा के घने जंगल, उबते अनमने जंगल, आपने सुना होगा, तो यही सतपुड़ा की। सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पर है? तो आपको बता दें सहस्त्रधारा जो जलप्रपात है वह किस पर है? नर्मदा नदी पर। पहले हमने आपको पढ़ाया है नर्मदा नदी का पूर्व नाम क्या था, फटाक से कमेंट कर दें। इसके पहले नर्मदा नदी को किस नदी के नाम से जानते थे, पढ़ा चुके हैं, इसलिए कमेंट आपको करना है। मध्य प्रदेश के प्रथम पर्यावरण न्यायालय की स्थापना कहाँ की गई? पर्यावरण न्यायालय पूछ रहे हैं तो ये बता दें आपको मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में की गई थी। जिसने भी लाइक नहीं किया दोस्तों तुरंत वीडियो को लाइक कर दें, आगे शेयर तो आप निश्चित ही करते ही होंगे। जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश का जनघनत्व कितना है? तो आपको बता दें जनघनत्व है 236। रानी लक्ष्मीबाई की समाधि मध्य प्रदेश में कहाँ पर स्थित है? तो आपको बता दें कि झांसी की रानी जरूर थी लक्ष्मीबाई, लेकिन आपको पता है कि इनकी जो मृत्यु हुई थी वह ग्वालियर के पास हुई थी, तो ग्वालियर में, ठीक है, इनकी क्या है, समाधि है। ठीक है, ग्वालियर में हुई थी, इसलिए ग्वालियर में समाधि झांसी की रानी थी। डचेस फॉल जलप्रपात कहाँ पर स्थित है? तो आपको बताएं डचेस है पचमढ़ी में। राणा प्रताप सागर किस नदी पर स्थित है? तो ये बता दें आपको चंबल नदी पर स्थित है। चंबल नदी को अच्छे से पढ़ लेना, वेरी वेरी I am P, एक प्रश्न बनता ही है। मध्य प्रदेश के जी की तैयारी कर रहे हैं मतलब आपको चंबल नदी के बारे में पढ़ना पड़ेगा। तानसेन समारोह मध्य प्रदेश में कहाँ आयोजित किया जाता है? तो आपको बता दें तानसेन का संबंध मध्य प्रदेश के ग्वालियर से था, तो ग्वालियर में ही क्या तानसेन समारोह आयोजित किया जाता है। ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न के अंतर्गत आ जाता है।
जनगणना 2011 के अनुसार मध्य प्रदेश के किस जिले की साक्षरता दर सबसे ज़्यादा है? सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कहाँ पर है? तो जबलपुर की है, 81.07। देखो इतनी साक्षरता दर है, मैं भी जबलपुर में ही रहता हूँ, तो ये सबसे ज़्यादा साक्षरता दर कहाँ की बता रहे? जबलपुर। और सबसे ठीक है, 2011 जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश की किस जिले में दर साक्षरता दर सबसे कम है? तो आपको पता है सबसे कम कहाँ पर है? अलीराजपुर में है। ये 2011 की जनगणना के अनुसार यहाँ पर बताया गया 36.10 है। ठीक है, इस प्रकार से आज हमने चर्चा कर ली। कल आगे के और महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। आप इसी तरह पढ़ते रहें, इसी तरह जुड़े रहें और प्रतिदिन 10 मिनट का भी समय निकालेंगे तो आपकी बहुत सी तैयारी हम आपकी करा देंगे। तो दोस्तों आगे हम पुनः चर्चा करेंगे। आप सभी के लिए ढेर सारी शुभकामनाएं। आए अब जान लेते हैं Unacademy के प्लस बैच के बारे में, जो आपकी हर ज़रूरत के लिए परफेक्ट है। जी हाँ, अब Unacademy के साथ आप अपनी प्रिपरेशन को मजबूत बना सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं MPPSC Prelims 2020 में सिलेक्शन पक्का करने के लिए। तो ये सारे जो बैच हैं वह बहुत से स्टार्ट हो चुके हैं, बहुत से स्टार्ट होने वाले हैं। तो आइए इन कोर्स के बारे में आपको हम यहाँ पर बता देते हैं। आपकी तैयारी को मजबूत बनाने के लिए करके आए हैं 60 दिन का क्रैश कोर्स, ठीक है, जिसमें कि एक आपको बता दें कि इसमें रिवीजन बैच भी होगा पूरा का पूरा, साथ ही साथ आपको एमपी के टॉप एजुकेटर इसमें पढ़ाएंगे और लाइव थ्योरी क्लासेस भी होंगी। दूसरे बैच में होगा daily subject wise MCQ live revision इसमें होगा। आपको बता दें हर दिन इन दोनों बैच में 20 प्लस मॉक टेस्ट आपको मिलेंगे पीडीएफ नोट्स के साथ, और आप अपनी तैयारी को हिसाब से इस बैच को पढ़ सकते हैं। दोस्तों अगर आप MPPSC की तैयारी शुरू करने की सोच रहे हैं, शुरू करना चाहते हैं और उसमें गाइडेंस चाहते हैं, तो आपके लिए लेकर के आए हैं फाउंडेशन बैच, जिसको मैं भी रिकमेंड यहाँ पर करूँगा आपके लिए। ये 10 महीने का फाउंडेशन बैच MPPSC का रहेगा, जिसमें आपको फुल कोर्स होगा, लाइव क्लासें मिलेंगी, टॉप एजुकेटर आपको पढ़ाएंगे, पीडीएफ नोट्स मिलेंगे। इस सारे चीज़ों की हमने लिंक्स डिस्क्रिप्शन में दी रखी है, आप वहां से क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। Unacademy ऐप पर आप सब्सक्रिप्शन में पा सकते हैं इन सभी कोर्सों को, एक MPPSC subscription और आप सारे कोर्सों को इसमें अपने मोबाइल में पढ़ सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों यदि आप रिवीजन करना चाहते हैं अपना स्पीड से, तो संपूर्ण ज्ञान रिवीजन कोर्स यहाँ पर Unacademy के द्वारा आपके लिए लॉन्च किया गया है, जिसमें कि आप इसको ज्वाइन करके अपने डाउट क्लियर कर सकते हैं। और संकल्प बैच जो है इसके माध्यम से आपको live doubt clearance session revision को बूस्ट करने के लिए मिलेगा, क्योंकि रिवीजन बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज ही इस बैच को ज्वाइन कर लें। जिन लोगों ने प्रीलिम्स क्लियर कर लिया है उन लोगों के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाई। अब आप अपने मेंस की तैयारी को बेचूक बिल्कुल भी नहीं करें। आप लोग अपने Unacademy पर लेकर के आए और स्वप्न पूर्ति बैच आपके लिए लेकर के आए हैं, जो कि 35 दिन का ये बैच रहेगा। इसमें आपको लाइव क्लासें, पीडीएफ और आंसर राइटिंग की पूरी तैयारी यहाँ पर कराई जाएगी। तो आज ही सफलता की सीढ़ी को Unacademy के साथ आगे बढ़ाएँ। और Unacademy के आपको यदि सब्सक्रिप्शन लेना है तो MPPSC Vyapam सेलेक्ट करेंगे और गेट सब्सक्रिप्शन पर जा कर के ये इसके चार्ज हैं कि एक मंथ का यदि आप लेना चाहते हैं तो चौदह सौ चालीस रुपये, थ्री मंथ, सिक्स मंथ, बारह मंथ या दो साल का आप ले सकते हैं। और आप इनमें रेफरल कोड जैसे ही SUMITJAIN डालेंगे तो दस परसेंट की आपको प्रत्येक बैच पर आपको छूट मिल जाएगी, तो ज़रूर लें। और अब तैयारी करनी है तो देर किस बात की है दोस्तों, तुरंत Unacademy ऐप डाउनलोड करें और बैच को लेकर के अपनी तैयारी को मजबूत बनाएं। जय हिंद।